अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं वनीज़ा और आप देख रहे हैं kitchen with Vaneeza YouTube channel. आज हम बनाएंगे बहुत ही मज़ेदार बनने वाले भरे हुए टिंडे। तो जल्दी से देखते हैं इसके लिए हमें किन किन चीज़ों की ज़रूरत है। तो सबसे पहले हम आधा किलो टिंडे लेंगे, दो अदद मीडियम प्याज, इसे बारीक बारीक काट लें, दो मीडियम साइज़ के टमाटर बारीक बारीक काट लें, एक टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट लेंगे, आधा ग्लास पानी, थोड़ा सा हरा धनिया गार्निशिंग के लिए, एक बड़ी हरी मिर्च लेंगे, इसे बारीक बारीक काट लें, एक टीस्पून सूखा धनिया पाउडर, हाफ कप ऑयल लेंगे, हाफ टी स्पून नमक, एक टेबलस्पून लाल मिर्च, हाफ टी स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून गरम मसाला लेंगे। तो ये थी हमारी सारी चीज़ें। अब बनाना शुरू करते हैं। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले टिंडों को छुरी की मदद से हल्का हल्का छील लेंगे। टिंडों के दरमियान में जो हिस्सा होता है छुरी की मदद से इसे काट के साइड पे कर देंगे। अब बाकी टिंडे को भी इसी तरह हल्का हल्का छुरी से छील लेंगे। तो टिंडे हमने सारे छील लिए हैं। अब सारे मसालों को एक जगह मिक्स कर देंगे। तो सबसे पहले लाल मिर्च में नमक ऐड करें, हल्दी पाउडर शामिल कर दें, गरम मसाला पाउडर, सूखा धनिया पाउडर और चम्मच से अच्छी तरह मिक्स कर लें। तो ये देखें मसाला हमारा अच्छी तरह मिक्स हो गया है। अब हम टिंडे लेंगे और छुरी से टिंडों को कट्स लगाएंगे। बहुत नीचे तक नहीं काटना, सिर्फ हल्का हल्का कट लगाना है। तो ये देखें इस तरह से हम खोल लेंगे, कट लगाते जाएंगे। सारे टिंडों को इसी तरीके से हल्का हल्का कट लगाते जाएंगे। आपने पूरे टिंडे नहीं काटने, बहुत एहतियात से और आराम से ये काम करना है। तो टिंडे हमने सारे काट लिए हैं। अब जो मसाला हमने तैयार किया था वो लेंगे। थोड़ा सा चम्मच में मसाला लें और हाथ की मदद से टिंडों को इस तरह से खोल लेंगे और मसाले को इनके अंदर शामिल कर दें। सारे टिंडे को इसी तरह हाथ की मदद से टिंडों को थोड़ा थोड़ा खोलते जाएं और चम्मच से इसमें मसाला ऐड करते जाएंगे। सारे टिंडे को इसी तरह मसाले से भर लेंगे। तो ये देखें टिंडा हमारा हो गया है। अब इसको प्लेट में रखते जाएंगे। एक और टिंडा ले लेते हैं, इसको भी हमने उसी तरह ही कट लगाया था। उंगलियों की मदद से खोलेंगे, बहुत ज़ोर से आपने नहीं खोलना, टूट भी सकता है। आराम आराम से इसको खोलें हल्के हाथ से और इसमें चम्मच से मसाला ऐड कर दें। तो ये मसाला ऐड हो गया है। अब इसे प्लेट में रखते जाएंगे। इसी तरह सारे तैयार कर लेते हैं। तो टिंडे हमारे सारे तैयार हो चुके हैं। अब एक कढ़ाई में ऑयल ऐड करें, ऑयल को गर्म होने दें। ऑयल हमारा गर्म हो गया, अब इसमें प्याज ऐड कर दें। तो प्याज हमारा पकना शुरू हो गया है। प्याज को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। तो प्याज हमारा गोल्डन ब्राउन हो चुका है। अब इसमें सारी चीज़ें ऐड करते हैं। सबसे पहले टमाटर ऐड कर दें, कटी हुई हरी मिर्चें, अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करें, चम्मच से मिक्स कर लें। आंच आपने मीडियम रखनी है। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे छः से सात मिनट के लिए इसे ढक देंगे। तो छः से सात मिनट हो चुके हैं, ढक्कन उठा लेते हैं। अब मसाले को दो मिनट के लिए भून लें। अब हम इसमें टिंडे ऐड कर देंगे। सारे टिंडों को इसी तरह रखते जाएंगे। आंच आपने मीडियम रखनी है। तो टिंडे हमने सारे शामिल कर दिए हैं। अब ग्लास से चारों तरफ थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड कर दें। अब 10 से 12 मिनट के लिए ढक देंगे। तो 10 से 12 मिनट हो चुके हैं। अब टिंडों की हम साइड चेंज कर देंगे। अब सारे टिंडों को दो चम्मच की मदद से आराम आराम से साइड चेंज करते जाएं। आंच आपने मीडियम टू लो फ्लेम रखनी है। टिंडों की हम आराम आराम से साइड चेंज करेंगे। आठ से दस मिनट के लिए दोबारा ढक देंगे। तो आठ से दस मिनट हो चुके हैं, ढक्कन उठा लें। तो माशाल्लाह से टिंडे हमारे दोनों तरफ से पक चुके हैं। अब टिंडों की साइड चेंज कर लेते हैं। तो ये देखें टिंडे हमारे दोनों तरफ से कितने अच्छे पके हैं। अब धनिए से टिंडों की गार्निशिंग कर लें। तो टिंडे हमारे पककर तैयार हो चुके हैं। अब टिंडों को सर्विंग प्लेट में सर्व कर लेते हैं। टिंडे हमने सर्विंग प्लेट में निकाल लिए हैं। अब हरे धनिए से टिंडों की गार्निशिंग कर लेते हैं। तो तैयार है हमारे ज़बरदस्त से मज़ेदार से झटपट से बनने वाले भरे हुए टिंडे। टिंडों की ये रेसिपी बहुत ही मज़ेदार होती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के नोटिफिकेशन को प्रेस करना मत भूलिएगा ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।